हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो के अंदर गाइस मैं आप लोग के लिए जो हमारी सीरीज चल रही थी excel फॉर्मूले की, उसके अंदर मैं एक और फॉर्मूला आप लोग के लिए स्पेशल लेके आया हूँ, जिस फॉर्मूले का यूज बहुत ही ज़्यादा होता है प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर अगर आपका डाटा बहुत बड़ा है तो। इस फॉर्मूले का नाम है दोस्तों sum ifs formula. Previous video के अंदर मैंने आपको बताया था सम इफ फॉर्मूला के बारे में, और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ सम इफ्स फॉर्मूले के ऊपर। सम इफ्स और सम इफ में क्या डिफरेंस है। सम इफ एक ऐसा फॉर्मूला है जहां पर हम सिर्फ एक कंडीशन के बेसिस पर अपने डाटा को सम कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया था। लेकिन जहां पे एक से ज्यादा कंडीशन हो और हमें डाटा का सम निकालना हो तो उसके लिए हम यूज करते हैं सम इफ्स फॉर्मूला। तो जैसा कि मेरे को मेरा दे रखा है डाटा, इसके अंदर मेरे पास क्या है, स्टेट है और जीएसटी नंबर है, टैक्सेबल वैल्यू आईजीएसटी है। मेरे को बिहार स्टेट, ठीक है, मेरे को क्या चाहिए, बिहार स्टेट का सम चाहिए, लेकिन वो सम बिहार स्टेट का जीएसटी जीरो टेन का बस चाहिए। हो सकता है बिहार स्टेट में मेरे दो जीएसटी हो, तो मेरे को सिर्फ दस नंबर वाले जीएसटी का ही सम चाहिए, ठीक है। और उसका टैक्सेबल वैल्यू का टोटल सम कितना आ रहा है और आईजीएसटी का टोटल सम कितना आ रहा है वो मेरे को बता दीजिए, दस नंबर जीएसटी के अगेंस्ट बिहार स्टेट का। तो आइए हम सम इफ्स फॉर्मूले को लगाते हैं। तो इक्वल्स टू हम टाइप करेंगे सम इफ्स, तो देखिए नीचे वाला फॉर्मूला टैब दबाएंगे और आपको लेना है सम रेंज। आपको क्या लेना है, सम रेंज, जिसका आपको सम लेना है। तो मेरे को टैक्सेबल वैल्यू का सम निकालना है, तो ये मेरा सम रेंज हो गया। फिर मेरा है क्राइटेरिया रेंज वन, मेरा जो पहला क्राइटेरिया है वो कौन से रेंज में है, तो मेरे को चाहिए जिसका जीएसटी हो, सॉरी जो पहला मेरा क्या हो, बिहार हो। तो पहला क्राइटेरिया मेरा बिहार वाला मेरे को चाहिए डाटा, तो वो कौन से कॉलम में, डी वाले कॉलम में है, तो मेरे को डी वाले कॉलम का रेंज लेना है। फिर मेरे को लेना है क्राइटेरिया वन, तो मेरा क्राइटेरिया वन कौन सा है, बिहार है। फिर मैं यहाँ पे लगाऊंगा कोमा। अब मेरे को चाहिए क्राइटेरिया टू का रेंज, तो मेरा जीएसटी है दूसरा क्राइटेरिया, तो जीएसटी का रेंज कहाँ पे है, जीएसटी ई कॉलम में, तो ये ले लिया। और सेकंड क्राइटेरिया मेरा क्या है, जीएसटी, तो मैंने ये लगा दिया और कर दिया कॉलम को, मतलब ब्रैकेट को बंद और एंटर मारा। तो इस तरीके से मेरा आ गया गाइस, क्या आ गया मेरा सम इफ आ गया बिहार स्टेट का दस नंबर जीएसटी के अगेंस्ट टोटल टैक्सेबल वैल्यू। इसी तरीके से आईजीएसटी पे लगा सकता हूं मैं, सम इफ्स दबाया, मेरे को सम रेंज चाहिए, किसका चाहिए, आईजीएसटी का, मैंने ले लिया, ठीक है। इसके बाद मेरे को चाहिए क्राइटेरिया रेंज वन, तो मेरा बिहार, बिहार कौन से में है, डी वाले कॉलम के अंदर है बिहार, यहाँ पे ले लिया फिर मैंने। उसके बाद मेरा पहला क्राइटेरिया क्या है, बिहार, इसको सेलेक्ट कर लिया। फिर मेरे को चाहिए क्राइटेरिया रेंज टू, तो मेरा दूसरा क्राइटेरिया किसमें है, जीएसटी ई वाले कॉलम में। फिर मैंने सेलेक्ट कर दिया क्राइटेरिया टू, वो क्या है मेरा जीएसटी, और बंद कर दिया ब्रैकेट को, एंटर मारा, मेरा आ गया जीएसटी, आईजीएसटी की वैल्यू बिहार स्टेट की दस नंबर जीएसटी के अगेंस्ट। इसी फॉर्मूले को अगर मेरे को नीचे ड्रॉप डाउन करना तो पहले मैं क्या करूंगा, रेंज को फिक्स कर सकता हूं। किस तरीके से, देखिए मेरा ये वाला जो रेंज है तो फिक्स रहेगा, क्योंकि मेरा स्टेट का रेंज तो फिक्स है, तो इसको मैं फिक्स कर देता हूँ एफ फोर, ठीक है। इसके बाद ये जो मेरा डी सिक्स है, ये मेरा डी सिक्स ही रहना चाहिए। डी सिक्स मेरा क्या है, डी सिक्स से डी वन ट्वेंटी, तो डी मेरा क्या था यहाँ पे बिहार, सॉरी, ठीक है, ये वाला भी रेंज मेरा फिक्स रहना चाहिए। इन दोनों रेंज को मैंने कर दिया फिक्स। पहला रेंज जो था एफ, वो मेरा टैक्सेबल वैल्यू का था, ठीक है, जिसका मेरे को सम करना था। दूसरा रेंज मेरा क्या था, दूसरा रेंज था मेरे पास बिहार स्टेट का डी, उसको मैंने फिक्स कर दिया क्योंकि ये दो रेंज तो फिक्स रहेंगे। फिर मेरा आई ई, ये मेरा, ये जो है ये मेरा बिहार, ये मेरा सेम ही रहना चाहिए, इसको ये मेरा चेंज होना चाहिए, तो इसको मैं फिक्स नहीं करूँगा। और ये वाला रेंज ई सिक्स, ये भी मेरा फिक्स रहेगा रेंज, क्योंकि अगर मैं दूसरे स्टेट का भी निकालूंगा तो मेरा फिक्स रहेगा, तो एफ फोर दबा के मैं फिक्स कर दूंगा। और ये जे सिक्स, ये भी सेम रहेगा। अब इस फॉर्मूले को मैं कॉपी करके नीचे पेस्ट करता हूँ तो मेरा फॉर्मूला बिल्कुल सही लगेगा। देखेंगे, देखिए रेंज इसने पूरा यहाँ से लिया है, यहाँ से लिया है और इसका भी रेंज लिया है। और ये मेरा किसका निकाल रहा है, जे सेवन का, तो जे सेवन की वैल्यू निकाल रहा है। तो इसी तरीके से मैं अगर चाहूँ तो इसको भी फिक्स कर सकता हूँ दोस्तों, ठीक है, इसके रेंज को भी फिक्स कर सकता हूँ। रेंज को हम फिक्स कब करते हैं, जब हम कभी ना कभी फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट करेंगे, ठीक है। कॉपी पेस्ट अगर नीचे तक करना है तो मैं रेंज को फिक्स करके करूँगा। आपको रेंज को बड़ा ध्यान से देखना है कि फॉर्मूला कहाँ से कहाँ तक लग रहा है, तो इसको बड़े अच्छे से समझिएगा, ठीक है। मैंने यहाँ से कॉपी करा और फिर नीचे के सेल में पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये मेरा क्या आ रहा है, मेरी वैल्यू आ रही है। तो एक बार चेक भी कर लेते हैं कि दस नंबर का जीएसटी का क्या यही वैल्यू है। तो यहाँ पे अगर मैंने देखा तो इसका सम आ रहा है दस नंबर का, दस नंबर का लगा दिया, लेकिन मेरे को क्या चाहिए, सिर्फ बिहार स्टेट का। तो बिहार स्टेट का सम कितना है, मेरा है छियालीस पाँच सौ छियासी, बिल्कुल सही है मेरा। अब हम दूसरे का भी चेक कर लेते हैं, जीरो फोर, तो जीरो फोर मेरा ये है और इसमें सिर्फ मेरे को देखना है बिहार स्टेट का। तो बिहार स्टेट का अगर मैं सम देखूं तो कितना रहा, फिफ्टी फोर आ रहा है। हमने सही लगाया है, चेक कर लेते हैं एक बार।
यहाँ पे ये फॉर्मूला आ रहा है दोस्तों, दिखा रहा है कि यहाँ पे ये गलत लगा है, बट ये गलत नहीं है। एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग, शायद हमने रेंज गलत ले लिया हो। ये है, और सिर्फ मेरे को चाहिए चंडीगढ़ का, सॉरी चंडीगढ़ का चाहिए था ना, तो चंडीगढ़ का यहाँ पे देखेंगे 65 पे बिल्कुल सही है हमारा। तो इस तरीके से हमारा फॉर्मूला क्या है, बिल्कुल सही लगा है। तो हम क्रॉस भी चेक कर सकते हैं अपने फॉर्मूलेस को ताकि कोई गलती ना हो जाए। आई होप आपको sumifs का फॉर्मूला समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को कर दे प्रेस, ताकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। ठीक है दोस्तों, और आप लोग अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में हेल्प करते रहें। तो मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।